बिल्ली अपने मौसेरे भाई शेर के साथ जंगल में एक बड़े महल में रहती थी लेकिन वहां वो खुश नहीं थी बहल मेरे खाने का वक्त हो गया और तुमने अभी पतल भी नहीं बिछाई बस आभी बिछाती हो भाया आभी बिछाती हो बिल्ली तुरंत केले का पत्ता ले आई और शेर के सामने बिछा दिया आज सुभा एने भेड़ी आपकड़ा था ना वो परोसो हा यह हा यह हा लग। हा च्वाजाओ। हा टेड़स म हा लग्या nazar गया पेट भर गया बहन साफ कर लो सब आ हाँ भया लो कुछ पे नहीं छोड़ा मेरे लिए रोस यही होता है एक दिन शेर बीमार पड़ा और उसका हाल पूछने बहुत से जानवर आए बिल्ली ने जानवरों का स्वागत करने के लिए हरे एक से बात की लेकिन ठीक तभी बहन नास्ता मिला गर सब को दो जाओ जल्दी करो गर में आख तो है ही नहीं तो जाओ आद्मियों की बस्ती से सुलक्ती लकडी ले आओ भागो सो बिल्ली भागी जाडियों और पत्थरों को फलांगती हुई गाउ में पहुची वहाँ देखो डरू नहीं हम तुमें कुछ करेंगे नहीं कितनी मुलायमों रेश्मी जिस काम से बिल्ली आई थी उसे भूल कर बहुत देर तक बच्चों से लाड़ करवाती रही मुझे कभी किसी से इतना प्यार नहीं मिला था बिल्ली सोचने लगी अचानक जोर की गरज से जंगल काप उठा ये शेर की दहार थी पिल्ली एक घर में घुसी और सुलक्ती लक्डी उठा कर जाड़ियों और पत्थरों को फलांगती हुई भागी पचानक फिर वही डरावनी गरज हुई और कापती बिल्ली ने शेर को देखा जिसकी आखें खुसे से लाल हो उठी थी वो इतनी डर गई कि उसने जल्दी लकडी उसके पैरों के पास गिरा दी और कूदती हुई वापस गाव भागी देखो बिली वापस आ गई जरूर शेर ने उसे बुरी तरह डरा दिया है हाँ हमारे पास रहो ननी मुनी वापस मत जाओ नहीं जाओगी न नहीं कभी नहीं और इस तरह से बिली मनुष्य के संग रहने लगी झाल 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 झाल